वो है जो किसी ने नहीं सोचा था, दूसरों के दिमाग को ठंडक देने वाला चमकीला उसके खुद के दिमाग से गोली आर पार कर देते हैं। और इसी सीन के साथ हमारी फिल्म शुरू होती है। क्या
ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਨਮਸਤੇ, ਆਦਾਬ, ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਨੇ? I hope ਤੁਸੀਂ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੋਵੋਗੇ। ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੀ reaction video ਲੈ ਕੇ ਆਏ, ਜਿਹੜੀ ਚਮਕੀਲਾ ਮੂਵੀ ਬਾਈ diljitdosanjh ਦੀ ਆਈ ਆ, ਉਹਦੇ ਤੇ ਰਿਵਿਊ ਆਇਆ ਵਾ Deeksha Sharma ਜੀ ਦਾ। ਆਓ ਦੇਖਣਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਐਂਡ ਤੱਕ ਜਰੂਰ ਦੇਖਿਓ। ਜਿਹੜੇ ਫੇਸਬੁੱਕ ਤੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ, ਪੇਜ ਨੂੰ ਜਰੂਰ ਫੋਲੋ ਕਰ ਲਿਓ, ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਿਓ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ, ਲਾਈਕ ਕਰਿਓ, comment ਕਰਿਓ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਗੱਲ ਆਪਾਂ ਬਾਅਦ ਚ ਕਰਾਂਗੇ। ਬਾਕੀ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸੋਚਦੇ ਹੋ ਚਮਕੀਲੇ ਬਾਈ ਬਾਰੇ, ਜਰੂਰ comment ਕਰਕੇ ਦੱਸਿਓ। ਬਾਕੀ ਗੱਲ ਆਪਾਂ ਬਾਅਦ ਚ ਕਰਾਂਗੇ, ਪਹਿਲਾਂ ਦੇਖਾਂਗੇ ਵੀਡੀਓ।
आसान सा सवाल पूछूं आपसे, एनिमल जैसी फिल्म जिसको दुनिया में हर किसी से गालियां पड़ी, वो बॉक्स ऑफिस पे 900 करोड़ क्यों कमा लेती है? जितना सुनने में आसान लगता है इस सवाल का जवाब देना, उतना ही टेढ़ा मेढ़ा मुश्किल काम है।
ਸਹੀ ਗੱਲ।
दो लाइन से बात नहीं बनेगी, दो घंटे की फिल्म देखनी पड़ेगी गुरु।
ओ।
चमकीला डायरेक्टली आपके घर आई है, कंटेंट ओटीटी पे रिलीज जरूर हुआ है, लेकिन थिएटर में आने वाली फिल्मों से कम समझने की गलती मत करना। एटॉम बॉम्ब है सर। चमकीला और एनिमल दोनों में क्या कनेक्शन है, अभी तक वही सोच रहे हो ना? एनिमल सिर्फ फिल्म थी, लेकिन चमकीला ने उस जिंदगी को सच में जिया है, रियल लाइफ। रिव्यू से पहले एक छोटी सी वार्निंग, अगर आप उस टाइप के बॉलीवुड सिनेमा के कट्टर फैन हैं जहां मसाला, डांस, रोमांस के बिना पिक्चर नहीं बन सकती, तो भैया कृपा करके चमकीला जैसी फिल्म ना देखें, वरना थिएटर में जो बड़े मियाँ छोटे मियाँ मैदान का कलेक्शन थोड़ा बहुत आ भी रहा है वो कुछ दिन बाद एकदम जीरो हो जाएगा, क्योंकि चमकीला जैसा कंटेंट एक बार देख लिया तो सिर्फ अच्छी फिल्में देखने का मन करेगा, नशा हो जाएगा तुम्हें।
<laughs>
तो बॉस, कहानी एक मोजे बनाने वाली फैक्ट्री से शुरू
सही बात। ये तो सही है, जब आप अच्छी चीज़ की कोई चीज़ को देखोगे ना, जो रियलिटी होगी किसी की, वो देखने में ज़्यादा शॉकिंग लगता है हम मार धाड़ देखने से, क्योंकि उसमें ज़्यादा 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 एक दूसरे की लड़ाई, हिंदुस्तान पाकिस्तान, बम वार, सब यही दिखाया जाता है।
होती है। चमकीला
मगर जो किसी की सच्ची कहानी होती है वो ऐसे पता चलता है।
यहाँ पे मोजे सिलता है, लेकिन दिमाग में उसके पूरे दिन सिर्फ म्यूजिक बजता है। लेकिन दिक्कत यह है कि ये म्यूजिक दुनिया को सुनाना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि दिमाग में बजने वाले गानों के लिरिक्स टोनी कक्कर नहीं, हनी सिंह स्टाइल हैं, वॉल्यूम वन जैसे। मैंने बोला ना, एनिमल देखते सब हैं पर बताता कोई नहीं है, इसलिए चमकीला के लिखे हुए गानों पे कई सारे बड़े सिंगर सुपरस्टार बन जाते हैं, पैसों की बारिश। बट कहानी में असली ट्विस्ट तब आता है जब चमकीला के हाथों में पेन की जगह पहली बार एक माइक आता है। सामने बैठी भीड़ उसको अपना भगवान बना लेती है। फिर भगवान की भक्ति शुरू। सिर्फ चार पांच गंदे गाने चमकीला को जमीन से आसमान तक ले जाते हैं, पैसा, नाम और घरवाली तीनों मिल जाते हैं। लेकिन प्यार और पागलपन के बीच सिर्फ एक सुई जितना फर्क होता है, इसीलिए चमकीला के घर उसका एक सच्चा फैन हाथ में अपने बंदूक लेकर प्रकट होता है। फिर होता वो है जो किसी ने नहीं सोचा था, दूसरों के दिमाग को ठंडक देने वाला चमकीला उसके खुद के दिमाग से गोली आर पार कर देते हैं। और इसी सीन के साथ हमारी फिल्म शुरू होती है। क्या लगता है आपको, सिर्फ नाच गाना बजाना चमकीला की लाइफ कॉमेडी नहीं है सर, टोटल ट्रेजेडी है, लाल खून। फिल्म क्यों देखनी चाहिए वो अभी तक आप समझ गए होंगे। चमकीला की जिंदगी किसी बड़े पर्दे वाले सिनेमा से कम थोड़ी है, है एक परसेंट भी नहीं।
अच्छा जी।
सस्पेंस है, मिस्ट्री है, मामूली से खास बनने की असंभव कहानी और एक खतरनाक आत्मा कपाने वाली एंडिंग।
डर इसीलिए क्योंकि कहानी 100% असली है। क्यों हुआ ऐसा? असली फिल्म फिल्म खत्म होने के बाद दिमाग में शुरू हो जाती है। घर बैठे बैठे वो सब कुछ मिलेगा जो पब्लिक थिएटर में देखना चाहती है। बट एक बात ध्यान में रखने वाली जरूर है, अगर आप चमकीला के गाने कानों पे हाथ लगा के सुनते हो तो ये फिल्म भी आंखों से बिना पर्दे के देखना काफी मुश्किल होगा। टेंशन मत लो, अडल्ट सीन्स नहीं है, वल्गर कंटेंट नहीं है, लेकिन चमकीला जो बोलता है उसमें कोई फर्क भी नहीं है। 20 साल का लड़का या 70 साल की दादी, दोनों से एक जैसी बातें। एकदम बिना फिल्टर का सिनेमा बनाया है जिसमें कोई शर्म नहीं है, कोई सही गलत नहीं है, सिर्फ एंटरटेनमेंट है, ठीक चमकीला के गाने जैसा। फिल्म आपको कुछ सिखाना नहीं चाहती, बदलना नहीं चाहती आपकी सोच को, सिर्फ 40 साल पीछे ले जाकर चमकीला के बगल में खड़ा करना चाहती है। लाइव फील करो सब कुछ। अब जिस फिल्म के क्रिएटर ही इम्तियाज अली हैं, जो ऑलरेडी रॉकस्टार जैसी फिल्म बना के इंडियन ऑडियंस को बचपन से जवान कर चुके हैं, 3 घंटे में 3 करोड़ दिल तोड़ना।
यार ਬਹੁਤ ਟੌਪ ਲੈਂਚ ਦੀ ਕੀ ਵਾਲੀ ਮੂਵੀ ਬਣਾਤੀ ਹੈ।
उनका कमबैक कोई मामूली फिल्म के साथ थोड़ी होना था और दिमाग इतना लगाया कि थिएटर की जगह ओटीटी पे रिलीज कर दिया ताकि ज्यादा लोगों तक जल्दी फैल जाए। स्क्रीन पे 2.5 घंटे जो दिखाया है वो इतना ताकतवर है कि आप गूगल पे जाके चमकीला का नाम सर्च करने को मजबूर हो जाओगे। जो गाने आज से पहले पता भी नहीं था कि कहीं बने हैं, अब वो सब सुन डालोगे आप ढूंढ ढूंढ के, और इसका क्रेडिट खुद चमकीला को नहीं इम्तियाज अली को जाएगा। क्रेडिट की बात हो रही है तो दिलजीत पाजी की तारीफ में शब्द खत्म हो गए हैं मेरे पास। ऐसा परफॉर्मेंस दिया है जो करियर बनाता है लोगों का। एक चीज होती है किसी फिल्म में चमकीला बनना, बहुत सारे एक्टर्स अलग अलग फिल्मों में चमकीला का रोल कर सकते हैं, लेकिन खुद चमकीला भी कंफ्यूज हो जाए कहीं ये मैं तो नहीं, ऐसा काम किया है दिलजीत पाजी ने इस फिल्म में। गूगल मत करो, इनको ही चमकीला मान लो, 19-20 का फर्क है। परिणीति के साथ इनके जो सीन्स हैं स्पेशली गाने वाले, वो ऐसा लगता है कोई लाइव स्टेज परफॉर्मेंस देख रहे हैं हम, दोनों इतना रियल बना देते हैं सब कुछ। एक्टिंग डायरेक्शन दोनों बढ़िया है, लेकिन चमकीला का एक्स फैक्टर है इसका म्यूजिक। ए आर रहमान नाम तो सुना ही होगा, म्यूजिक अच्छा नहीं होता तो चमकीला एवरेज रह जाती। एक एक गाने के लिरिक्स में इतना कंटेंट है जितने में 10 टोनी कक्कड़ और 5 बादशाह का पूरा करियर समाप्त हो जाएगा।
ਅੱਛਾ ਜੀ। <laughs>
लिरिक्स नहीं आग का गोला है। दिलजीत पाजी का बेहतरीन इस्तेमाल एक तो इम्तियाज सर ने किया उनसे एक्टिंग करवा के, और दूसरा ए आर रहमान ने उनकी आवाज को चमकीला के लेवल पे पहुंचा दिया। फिल्म में कुछ सीन्स को आर्ट के थ्रू भी दिखाया गया है, वो आइडिया जिसका था कमाल लगा मुझे। एनिमेटेड फिल्म भी होती तो भी तीर निशाने पे लगता। चमकीला को मेरी तरफ से 5 में से 4 स्टार्स। पहला फिल्म की एक्यूरेसी, मतलब इसके बाद कुछ पढ़ने सुनने की जरूरत नहीं है, चमकीला की लाइफ में पीएचडी। दूसरा फिल्म की शुरुआत एक मर्डर सीन के साथ करना, इम्तियाज अली डायरेक्शन पहले ही वार्न कर दिया फिल्म को मजाक में मत लेना, बहुत सीरियस होने वाला है। तीसरा दिलजीत पाजी की करियर बेस्ट परफॉर्मेंस, दिलजीत को चमकीला की वजह से नहीं, चमकीला को दिलजीत की वजह से याद रखेंगे लोग। और लास्ट वाला फिल्म का म्यूजिक, गंदे अश्लील गाने, वो भी 40 साल पुराने, लेकिन सुनकर दिमाग फ्रेश हो जाए।
सही बात है।
और मोहित चौहान का साडा हक वाला अंदाज रिटर्न्स। नेगेटिव में मुझे लगता है चमकीला के दो साइड होने चाहिए थे, सिर्फ अच्छा अच्छा पॉजिटिव तो दिखा दिया, लेकिन एक ग्रे शेड जो एनिमल में फील हुआ वो पार्ट मिसिंग था। सच बोलो थोड़ा पक गए थे ना मार धाड़ एक्शन सिनेमा बार बार देखकर। चमकीला देखो बिड़ू, दोबारा तुमको सिनेमा से प्यार हो जाएगा। कोई ऐसा बंदा ढूंढ के ला दो जिसको फिल्म अच्छी ना लगे, लगी शर्त। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया।
क्या बात है, कह रहे कोई ऐसा बंदा ढूंढ के ला दो जिसको ये मूवी पसंद ना। ਦੇਖੋ ਬਈ ਚਮਕੀਲੇ ਬਾਈ ਦਾ ਕ- ਕਰੀਅਰ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਸੀ, ਕੀ ਸੀ, ਇਸ ਬਾਰੇ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਐਵੇਂ ਮੈਂ ਆਖਾਂ ਕਿ ਭਈ ਮੈਂ ਕਹਦਾ ਚਮਕੀਲਾ ਬਾਈ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਸਹੀ ਸੀ। ਬਾਕੀ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜਿੰਨਾ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਨਜ਼ਰਾਂ ਸੁੱਟ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਗਲਤ ਸੀ। ਜਾਂ ਚਲੋ ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਘੈਂਟ ਲੱਗੀ ਕਿ ਹਮੇਸ਼ਾ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵਿਟੀ ਹੀ ਦਿਖਾਈ ਇਹਨਾਂ ਮੂਵੀ 'ਚ, ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵੀ ਵਿਖਾਉਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹ 'ਚ ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਹਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਚਮਕੀਲੇ ਨੇ ਆਹ ਚੀਜ਼ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਬਾਕੀ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਦੇਖ ਸੋਚਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੀ ਵਿਚਾਰ ਹੈ, ਜਰੂਰ comment ਕਰਕੇ ਦੱਸਿਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਾਰਨਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਮਸਲੇ ਦਾ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਾਰ ਦੇਣਾ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੋਂ ਖਤਮ ਹੀ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਜੇ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਅਗਾੜੀ ਆਇਆ, ਜੇ ਲੋਕ ਸੁਣਦੇ ਸੀ ਤਾਂ ਉਹ ਗਾਉਂਦਾ ਸੀ। ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਭਾਈ ਸਿੱਧਾ ਮੰਨਣਾ, ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਸੁਣਦੇ ਹੋ ਨਾ ਗਾਉਂਦਾ, ਲੋਕ ਸੁਣਦੇ ਸੀ ਉਹ ਗਾਉਂਦਾ ਸੀ। ਜਿਹਦੇ ਬੰਦੇ ਦੀਆਂ ਕੈਸਟਾਂ ਮਤਲਬ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਸੀ ਉਹਦੀ ਕੈਸਟ ਆਉਣ 'ਤੇ, ਲੋਕ ਚੋਰੀ ਕਰ ਚੋਰੀ ਸੁਣਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਉਹਦੀਆਂ ਕੈਸਟਾਂ ਖੜ੍ਹ ਖੜ੍ਹ ਕੇ। ਤੁਸੀਂ ਸੋਚੋ, ਅਗਲੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਕੁਛ ਗਾਇਆ, ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸੁਣਿਆ ਤੇ ਉਹਨੇ ਗਾਇਆ। ਜਦੋਂ ਅਗਲੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਆ, ਮੰਨ ਲਓ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਪਤਾ ਵਾ ਕਿ ਮੇਰੀ ਆਹ ਚੀਜ਼ ਲੋਕ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਖਦੇ ਆ, ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਅਪਲੋਡ ਕਰਾਂ ਦੁਬਾਰਾ, ਤੇ ਫਿਰ ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਕਿ ਬਾਈ ਇੱਧਰੋਂ ਪੈਸਾ ਆ ਰਿਹਾ, ਕੰਮ ਕਰੀਏ, ਇਹ ਕੰਮ 'ਚ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈਸਾ। ਬਾਕੀ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸੋਚਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਵਿਚਾਰ ਹੈ, comment ਕਰਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸ ਦਿਓ। ਬਾਕੀ ਜੇ ਫੇਸਬੁੱਕ ਪੇਜ ਤੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ, ਪੇਜ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਫੋਲੋ ਕਰ ਲਿਓ। ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਜਲਦੀ ਨੈਕਸਟ ਵੀਡੀਓ 'ਚ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਬਾਏ ਬਾਏ।